Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं JNU MA Sociology का expected cut off for the year 2024। और जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, इस बार sociology का जो पेपर था वो रिलेटिवली इजी था एज कंपेयर टू 2023। 2023 में हम लोगों ने देखा कि जो कट ऑफ है आपका वो डाउनफॉल हुआ था। और फॉर एग्जांपल अगर हम लोग सिर्फ एक 2022, 2023 का जनरल कैटेगरी का एक, एक बार कंपेयर कर लें तो MA Sociology का जहाँ पे 92% गया था इन टर्म्स ऑफ 2022, वो फॉल हो गया था। और हम लोगों ने देखा कि SOCM का जो कट ऑफ है 2023 में वो 72% हो गया था, यानी कि आपका 92 से 72%, 20% फॉल का मतलब हो जाता है अराउंड 60 मार्क्स का ड्रॉप हो गया था। लेकिन इस बार अगर हम 2023 की बात करते हैं तो यहाँ पे जो है, अ, 2024 की अब आते हैं तो 2024 में कट ऑफ जो है वो रिलेटिवली हाई जाएगा एज़ कंपेयर टू 2023। या एक रीज़न जो इसका ये है कि आपके Question Paper जो थे वो बहुत ही ईजी आए थे और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो इनका स्कोर जो है 260 एंड एबव आया है, अ, आउट ऑफ 300। प्लस आपका जो कट ऑफ है ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि कट ऑफ, अ, आउट ऑफ 300 जो मार्क्स आते हैं उसी पर निर्भर करता है। इसमें आपके फीमेल कैंडिडेट्स, फीमेल कैंडिडेट जो भी फीमेल कैंडिडेट हैं उनके कारण जो है कट ऑफ बहुत वेरी करता है, क्योंकि उनको डेप्रिवेशन पॉइंट मिलता है। हर एक फीमेल कैंडिडेट को 5% डेप्रिवेशन पॉइंट मिलता है, this is equivalent to 15 marks. Plus कुछ कुछ डेप्रिवेशन पॉइंट मिल जाता है, अगर ओबीसी हैं तो उनको 2 एक्स्ट्रा मिलता है, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब, प्लस जो क्यू वन से बिलोंग करते हैं तो उनको, तो इस तरीके से फ्रॉम 15 टू 36 एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाते हैं, जिसके कारण, और ये जो है बहुत इम्पैक्ट करता है आपके कट ऑफ पर। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं जनरल कैटेगरी का, तो यहाँ पे हम लोगों ने परसेंटेज रेंज दिया है। तो JNU क्या करती है कि आपके जितने जो स्कोर आए हैं आउट ऑफ 300 आपने जो भी स्कोर किया है उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करती है, फिर उसमें डेप्रिवेशन पॉइंट ऐड करती है अगर आपको डेप्रिवेशन के लिए आप अगर एलिजिबल हैं। तो जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं तो जनरल कैटेगरी में आपका स्कोर अगर 88% से एबव या नाइन्टी, 88 से 94% के बीच में लाए हो कर रहा है तो आप थोड़े आप बोल सकते हैं कि JNU के लिए आप सेफ हैं। वहीं शेड्यूल कास्ट की अगर हम बात करते हैं तो 80 टू 86%, शेड्यूल ट्राइब की अगर हम बात करते हैं तो आपका जो है 80 टू 83% के बीच में कहीं पे भी अगर आप आ रहे हैं तो चांसेस है कि आपका JNU में एडमिशन मिल जाएगा। वहीं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की अगर हम लोग बात करते हैं तो 59 से 62% ये आपका कट ऑफ परसेंटेज रेंज है।
ओबीसी की बात करते हैं तो 86 से 90 परसेंट के बीच में अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो चांसेस हैं कि आपको जो है एडमिशन मिल जाएगा। और वहीं अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो आपका 88 से 92 परसेंट के बीच में अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो चांसेस हैं कि आपका jnu में एडमिशन हो जाएगा। अब इसी को हम लोगों ने मार्क्स के रूप में डिवाइड किया है। अगर आप मार्क्स इक्विवेलेंट अगर पूछते हैं तो जनरल कैटेगरी का अगर आपका 270 एंड एबव है तो चांसेस है कि आपका jnu में हो जाएगा। शेड्यूल कास्ट में 245 एबव में चांसेस हैं कि आपका jnu में हो जाएगा। शेड्यूल ट्राइब में 245, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट 185, ओबीसी कैंडिडेट 260 और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट 265। एक चीज़ जो यहाँ पे आप लोग को ध्यान देने वाली बात है, ये जो हम लोगों ने कट ऑफ यहाँ पे लिखा है ये इंक्लूसिव ऑफ आपका डेप्रिवेशन पॉइंट है। Inclusive of deprivation point in the sense कि अगर कोई फीमेल कैटेगरी के स्टूडेंट है तो आपने अगर 255 से 255 से 260 तक भी स्कोर किया है तो चांस है कि आपका jnu में एडमिशन हो जाएगा अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। शेड्यूल कास्ट में अगर आप बात कीजिए तो 235 एंड एबव आपने स्कोर किया है। शेड्यूल ट्राइब में भी अगर 235 अगर आपने एंड एबव स्कोर किया है तो चांसेस है कि jnu में एडमिशन हो जाएगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट में 175 एंड एबव चांसेस है। ओबीसी में अगर आपने 250, अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है, फीमेल कैटेगरी में आते हैं और आपने 250 स्कोर किया है तो चांसेस हैं कि आपका jnu में हो जाएगा। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अगर आपने यहाँ पे भी, अ, मान के चलिए 255 एंड एबव आपने स्कोर किया तो चांसेस हैं कि आपका jnu के फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट में एडमिशन हो जाएगा। तो ये एक प्रेडिक्टेड, अ, आप बोल सकते हैं कट ऑफ रेंज या परसेंटाइल या परसेंटेज रेंज जो है, जो बहुत सारे स्टूडेंट ने अपने जो स्कोर कार्ड शेयर किए थे कि उनका एनटीए के ऑफिशियल आंसर की के अराउंड जो, अ, एनटीए ने रिलीज़ किया था उसके अनुसार उनके कितने स्कोर आ रहे हैं, तो उसी के बेसिस पे ये सारा जो है रिलीज़ किया जा रहा है। एनटीए का फाइनल ऑफिशियल आंसर की भी आएगा जिसमें आपको पता चल जाएगा कि हाँ क्वेश्चन आपने जो चैलेंज किया है वो सही है, गलत है, कितने परसेंटेज मार्क्स इंक्रीज़ कर रहे हैं। लेकिन ये आपका आप मा-, बोल सकते हैं कि ये आपका एक सेफ स्कोर है, सेफ रेंज है जहाँ पे jnu में एडमिशन के चांसेस हैं। इसके साथ ही फिर आपकी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी जैसे फॉर एग्जांपल दिल्ली यूनिवर्सिटी में दिल्ली स्कूल ऑफ Economics में sociology डिपार्टमेंट है, उसके बारे में भी हम लोग सेपरेटली बात करेंगे। और इसके अलावा आपके पास कोई क्वेश्चन है, आप कोई क्वेरी है तो आप लोग 8448878849 पे भी कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। Will try to answer it as soon as possible. और जिनको 2025 के लिए प्रिपरेशन करनी है तो एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड की जाती है, तो आप ऑनलाइन क्लासेस के लिए भी इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं and will be sharing all the information.